यह अलजेवरा का पतनी कौन सा पार्ट है यह मुझको याद नी रहा है अलजेवरा का कोई सा था जो भी जो लो ठीग है यह हमारा पार्ट 11 होगा और हम पिसले सालों के थो इमाजरी परदैस पुबिक सर्विस करेंशन का पेपर से ले हैं उसकी कोउछן डिसको कर लाएं रहा हूं आपको को कोंसेप्र भी ठीए क्राराता चार रहा हूं और प्रेसेthose हमां किस्ट बहुत स्टार्ट करते हैं कापी अच्छा कोश्चन है और कैसे स्टार्ट करना है अगर देखते हैं कैसे स्टार्ट करें सब्सक्राइब खते हैं संद्ट नत पाएब तो इसके खुंगेंट से उपनुपर नीचे το सुंगेट का ही भी होता है कि इनका जो साइन है बीच में जैसे इसका रूट 3 प्लस 1 का कॉंजूगेट क्या होगा रूट 3 माइनस 1 सुपर नीचे हमने मुलिटिप्लाइब कर ले तो क्या आ जाएगा यह आ जाएगा रूट 3 माइनस 1 कौन नीचे यह वाड़ा मैंने पीचे फॉर्मूल ले आपको बता रखें यह स्काईर माइनस बी स्काईर तो 1 का स्काईर तो यह आ जाएं अपके रूट 3 माइनस बन अपॉन रूट 3 का स्काईर ना रान Qurका t की वैलू हम निकाल लेते हैं तो रूट 3 माइनस 1 स्वारी दो बार लग गये रूट 3 माइनस 1 अपॉन 2 का फोल स्कायर कर दो तो कितना आजाएगा फर्स्ट टम का स्कायर प्लस सेगिंड टम का स्कायर और माइनस 2 तो रूट 3 तो ऊपर आजाएगा और नीचे बाले का भी करेंगे इसको दो बार ऐसे लिख दो ऊपर आजाएगा और इस टूरी रूट 3 पाउन तो हमको यह वैल्लू मिल गई इसकी है एकस स्कायर गई अब एकस क्यूम की वैल्ला निकालते हैं तो एकस क्यूम की वैल्लू यही निकाल देते हैं देखो, x cube है यह, मैं ज़रा यहां सम्मिदा देता हूँ, x cube है, तो x multiply x square, अगर आप यह कर देते हो, जो भी x की value है, अल्दर x cube को x multiply x की power 2 लिख सकते हो, तो x square की value मैंने यह निकार लिए, और x की value मैं निकार लिख सकते हो, तो यहां पर x की value यह है, और इसकी value यह है, तो मैं यहां पर multiply करने के लिए जा रहा हूँ, तो 2, इस 2 की 2 में करूँगा, नीचे वाले 2 की, तो 4 आ जाएगा, root 3 की 2 में करूँगा, यह जो root 3 लिखा हुआ है, और यह जो 2 है, तो यह आ जाएगा, 2 root 3, root 3 की minus root 3 में करूँगा, तो यह आ जाएगा, 3 root 3, root 3 की multiply होती, 3, minus 1 की 2 में multiply करूँगा, तो minus 2 आ जाएगा, minus 1 की minus root 1 में multiply करूँगा, तो यह plus का root 3 आ जाएगा, तो उबर कितना बन गया, यहको 2 root 3 plus, 2 root 3 plus 1 root 3, तो 3 root 3, और minus 5 upon 4, यह x cube की value हमारे पास में लिए, x की power 3 की, अब मैं जड़ा इस expression को आगर लिखता हूँ, तो यह बना, 4 x की power 3, minus 2 x square plus 8, 8 x plus 5, एक बार जाएगा, एक स्परेशन को मैंच कर लिखता हूँ, क्या यह ठीक लिखा हूँ, तो x की power, 4 x की power 3, 3, और minus 2 x square minus 8 x 7, ठीक है, तो यह minus plus sign लगा हूँ, और plus का 5, अब मैं यहाँ बर value लगता हूँ, तो x की power 3 की value हमारे पास यह मिली, x की power 3 की value है, 3 root 3 minus 5, तो मैं यहाँ बर value लगता हूँ, 3, और नीचर 4 है, फिर x square की value रखता हूँ, x square की value है, 2, x square की value, 2 minus root 3 upon 2, यह हाँ पर हमना x square की value, अब x की value रखते हैं, तो x की value कितनी है, root 3 minus 1 upon 2, लेख लेते हैं, एक वार गलती है, तो हाँ ठीक है, और plus का 5 ऐसे लिए करते हैं, तो यह बर match कर लेते हैं, तो सब कुछ यहाँ पर ठीक है, root 3 minus 1, और ठीक है, यह 4 से 4 गया, इस 2 से 2 गया, इस 2 की table मा 4 टाइम जाएगा, तो कितना बचा, 3 root 3 minus 5, और यहाँ पर बचेगा, 4, ठीक है, इस पर एक एंसल हो गया, तो कितना बचा, 3 root 3, minus के अंदर multiply कर दो, minus का 2 हो जाएगा, और plus का root 3 हो जाएगा, यह जो minus 4 root 3 है, के अंदर multiply कर दो, तो plus का 4, अब देखते हैं क्या कटा, देखो, 3 root 3 है और 1 root 3, इतना हो गया, 4 root 3, और कितना हो गया, minus का 2, plus का 4, और यह 4 minus का 4 root 3, यहाँ, यह cancel out हो गया, तो कितना बचा, minus का 2, plus का यह answer आगया, 2, तो answer किसका कितना है, answer है, 2, तो पहला option इसका सही है, आप चलते है, next question की और, लेखिए, अब यह question, देखे, यह जो यहाँ पर लिखा है, पहला मैंने question को लिख देता हूँ, यहाँ पर हमको by के value के बारे में बताना है, कि by के value कितनी होगी, ठीक है, तो यह question लिखा होगा, यह है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, इसको, root, ऐसे वाले question को जड़ा, कैसे किया जाता है, यह मैं आपको बताता हूँ, और यह आगर तक, ऐसी, root 7 तक चलता जा रहा है, और इसकी value है, वो यह है, 3, 4, 3 की power, 5 minus 1, तो मैं क्या घटता हूँ, कि यह जो पहना वाला square root है, इसको भटाता हूँ, इसको भटाता हूँ, इधर, अगर मालनों, ऐसा कोई number लिखा हुआ है, तो आप इधर से square root हटाओगे, और इधर square operate कर दोगे, ठीक है, और अगर कहीं यह लिखा हुआ है, तो इ साथ से हम जो working करते हैं, यहां बर जरूरत नहीं थी वह सभी चीजों की, अब मैं देखी, यहां से यह वाला square root हटाओगे, तो इधर, क्या हो जाएगा, 3, 4, 3 की power 2 हो जाएगे, तो 7, square root 7, square root 7, square root 7, और डॉट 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 आगा तक चलता ही जला जला है, 3, 4, 3 की power 2 और एक y- power all लगी होई है, ठीक है, तो यहां पर जो है, यह जो मैंने, यह वाला square root है, जहां पर मैं पैन चला रहा हूँ अपना, इस square root को मैंने हटाया, प्राने के बाद, इधर मैंने square operate कर दिया, और square किसका operate होगा, ऐसे नहीं y- की power 2 का operate होगा, यह तो power में है already, 3, 4, 3 की power y-1, तो यह जो जाएगा, square जो operate होगा, वह 3, 4, 3 की power 2, ऐसे operate होगा, अब देखें, इसकी value तो यह है, तो कि यह जितना भी लिखा हुआ है, अब देखो, इसका मन्दब क्या हुआ है, कि यह वाला portion है, इसकी जगह हम, यह बात लिख सकते हैं, यह question ऐसी होते है 3, 4, 3 की power y-1 इसकी value है, और यहाँ पर 3, 4, 3, यह वो दे रखाया है, यहाँ पर 2, 2, अब आप जो जो है, इसको इसके पहुन में ले जाओ, तो 7 equal to 3, 4, 3 की power, 2, y-1, 3, 4, 3 की power, और जब भी base 1 जैसे होते हैं, बीच में देखिए, अगर मानलों यहाँ पर ऐसा लिखावा, 1 की power, 5, और नीचे लिखावा, 1 की power, 3, base 1 जैसे a है, यहाँ base यहाँ भी a, पावर, तो हम क्या करते हैं, उपर a की power, a 5-3 का देते हैं, ठीक है, तो हम यह वाला कौन सा अपलाई करेंगे, तो यहाँ पर आजाएगा, 3, 4, 3, उपर वाली power मसर, उपर वाली power कितनी है, 2, bracket, 1, y-1, मसर हम, यह वाली power माइनस कर रहेंगे, तो देखते हैं, solve करके कितना आता, तो 7, 80 चल लेगा, 2 के अंदर multiply करो, 2y, 2y-2, और इस वाले, यह जो माइनस बाहर, इसके अंदर multiply करो, तो कितना आजाएगा, यह 2y प्लस का है, यह यह तो पाई आ गया, और यह आजाएगा, माइनस बाहर, ठीक है, तो 7, अब इसको जो 3, 4, 3 है, 7 का क्यू बहुता है, जब पेस एक जैसे हो जाए, इसकी पावर बन होगी, बेस एक जैसे हो जाए, बीच में equal का साइन है, तो पावर को एक दूसरे के equal कर दिया जाता है, तो यह आ जाएगा, 3y-3, तो इसका प्लस का हो जाएगा, तो कितना आजाएगा, 4 equal to 3y, और y की वैलू कितनी आगे, 4 अपन 3, तो यह इसका अंसर, ठीक है, नेक्स कॉश्चन, तो देकी कॉश्चन मतलब पड़े हो सकते हैं, कैसे भी हो सकते हैं, आयो, पतानी कैसे कॉश्चन रखता है, तो आपको कॉश्चन को जो है, सॉल करना है, और केरफुली सॉल करना है, ऐसे नहीं कोई एरर वगेरा आ जाए, तो हम टिक यह कॉश्चन देखते हैं, यह मतलब जादा बड़ा दा कॉश्चन नहीं, चोटा है, और अब हम क्या करते हैं, यहाँ बर दोनों जैनल एक्स ले ले लेते हैं, यहाँ भी क्रॉ इसको टूपाइब जाए, यहाँ पर मल्टिप्लाई मत करना है, तो कॉंसेप्ट लगाओ, स्कॉर गटाओ, स्कॉर रूट अपडेट कर दोगे तरफी चाहिए, 2, 5, 6, मल्टिप्लाई, 5, 7, 6, यह किसका होता है, 6 लगाँ, और यह होता है, तो यहाँ पर सीधा मल्टिप् 8, 4, पहला वाला अंसर हो गया, ठीक है, तो कॉश्चन मतलब सारे मुस्किल नहीं होते, इसी भी होते, जैसे यह वाले कॉश्चन करते हैं, आप देखें, डिविविविविविटी क्या कहती है, जैसे माले नमबर लिखाया है, 7 की डिविविविविविविविटी, तो 8 के बाद 3 को छोड़ो, 8 आएगा, 8 के बाद 1 को छोड़ो, 6 आएगा, इनको सबको प्लस कर दो, कितना आजाएगा, यह हो जाएगा, यहां पर 8, 16, 16 हो गया, 5 प्लस 20 बना गया, फिर दूसरी अल्टरनेटिव डिजिट, एक यह, एक यह, इनको प्लस करो, तो कितना है, तो कितना आजाएगा यहांबर, 21 माइनस यह, 18 आगया, माइनस का 2 ए, अब एक ही हम क्या वैलू रखें यहां से, देखो, कि 0 आजाए, देखो, अगर आपने, एक ही 9 रखी, तो कितना आजाएगा, 18, 9 to the 18, equal to 0, तो इसका जो आंसर है, वो सी आंसर है, ठीक है, अब यह कोशन है, अब जिस कोशन है, जिन लोगों ने इसको कोशन है, वो बेवर को भी की तरह सॉल किया, तो समझ लो, उसका तो बेड़ा गरत हो जाएगा, अब ज़रा मैं समझो ज़रा, इस वाले पार्ट को ले रहा हूँ अभी, यह बाद मा लिखूँगा, तल इसको देखो, इसमसे भी, x की पावर 3 मैं बहार ले रहा हूँ, तो कितना रह जाएगा, x, x माइनस 17 रह जाएगा, ठीक है, और x की पावर 3, x की वैलू रखों आप 16, तो कितना आ गया, माइनस बाद, तो इतने पार्ट को शॉल कर लिए हैं, अब मैं इस पार्ट को लिख रहा हूँ यह मैं जाएगा, यह मैंनस की मल्टिप्याइ, x की पावर 3, प्लस, तो फिर से x की स्क्वार बहार निकालो, तो कितना रह जाएगा, माइनस का x, प्लस 1, ओर फिर से वैलू रखों यह x की, देखों, इस वाले x में नहीं रखना, यह x की स्क्वार हों बना, फिर सो सारा काम खर बात नहीं होती है, तो कितनी आ जाएगी हाँ पर, यह आ जाएगा, एक सेगिन कुछी गड़बट दो हुए, X की बावट 3, तो कितना आ गया, माइनस का 1, और ठीक है, माइनस की आ गया, यहां सा X की बावट 2 बहा ले लिए है, और फिर से मैंने X की वैलू रखी, ठीक है, त तो X की बावट रखने से यहां पर कितना आ जाएगा, यह आ जाएगा, अंदर कितना आ गया, माइनस का 15, शायद कुछ गड़बट हो रहा है हमपर, तो ऐसा कुछ बावट बननी चाहिए, इस कोशन को नेक्स वीडियो में देखते हैं, क्योंकि इसमें सायद कुछ गड़ वीडियो में आप इंक्लूड करते हैं, और अपना जो लेक्चर उसको यही पर समाब करते हैं